Hello friends, welcome in my video. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कटहल की सब्ज़ी बनाने की रेसिपी। तो वीडियो अगर आपको मेरी अच्छी लगती है, मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर भी करिएगा। और और भी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो देखिए कटहल की सब्ज़ी कितनी टेस्टी लग रही है देखने में। ये ग्रेवी वाली सब्ज़ी मैंने बनाई है, आप इसे सूखा भी बना सकते हैं, लेकिन आज मैं इस वीडियो में आपको ग्रेवी वाला बनाना सिखा रही हूँ, जो कि आप चावल के साथ या रोटी के साथ दोनों में किसी में भी साथ भी खा सकते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है दो छोटे साइज़ के कटहल, ये छोटे वाले कटहल हैं। तो इसको आपको कच्चा नहीं छीलना है, इसको छीलने का एक बहुत ही आसान तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ। तो इसको क्या करना है, बस थोड़े बड़े बड़े पीसेज में काट लेना है। जैसे कि मैंने बीच से इसको आधा किया और फिर इसके चार टुकड़े कर लेना है इस आधे को इस तरह से, और इसको कुकर में डाल देना है, पानी डाल करके, और कुकर में डाल देना है इसको बॉयल होने के लिए। तो जब पानी में इसको बॉयल होने डालिएगा तो उसमें आप क्या करिएगा, दो चम्मच छोटी चम्मच से नमक डाल दीजिएगा और एक चम्मच सरसों तेल। तो इससे क्या होगा कि जो कटहल का जो चिपचिपापन गोंद है वो आपके कुकर में नहीं चिपकेगा और नमक से कटहल का जो कसीलापन है वो नहीं लगेगा। इसमें कुछ आलू भी मैंने डाल दिए हैं, जिस जो कि छोटे कटहल के साथ मिक्स करके बनाने पे बहुत अच्छा लगता है। इसको आप पूरा कुकर मतलब पानी भर दें जहाँ तक, ताकि पूरा कटहल डूब जाए, और फिर इसको उबालना है आपको। इसके मसालों के लिए मैंने एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच काली मिर्च, अदरक और इतना लहसुन और मिर्च आपको जितना तीखा रखना उसके अनुसार ले सकते हैं। यहाँ मैंने सूखा मिर्च लिया है, आप सूखा लाल मिर्च भी ले सकते हैं। तो देखिए हमारा कटहल बिल्कुल बॉयल हो चुका है। इसको ज़्यादा नहीं बॉयल करना है कि पूरा गल जाए, इसको बस एक सीटी आए उसके बाद लो फ्लेम कर दें और फिर एक सीटी आने तक इसको बॉयल करना है। और देखिए इस तरह से उंगलियों से आपको इसके सारे छिलकों को उतार लेना है। ये बहुत ही आराम से, बहुत ही सॉफ्ट तरीके से छिल जाते हैं। इस तरह से छिलने से क्या होगा, जो कटहल का छिलका प्रॉपर जहाँ तक इसका छिलका छीलना चाहिए हमें वहीं तक छिलका निकलता है और इससे कटहल जो है वो कसे कसीलापन जो होता है ना वो नहीं लगेगा आपको। और अगर आप कच्चा छीलते हैं तो अगर थोड़ा सा भी इसका ग्रीन पार्ट अगर रह जाता है तो उससे कटहल, ये छोटे वाले जो कटहल होते हैं ये कस, इसका स्वाद कसीला लगता है। तो इस तरह से ये बहुत ही आराम से छिल जाता है, आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता है इसके लिए। और ये अब छिल जाए तो इसके अंदर का जो पार्ट है ना, इसको इसे जो है वो काट के निकाल लेना है। देखिए इस तरह से इसको काट करके निकाल देना है और इसको फेंक देना है, इसका यूज़ हम नहीं करेंगे। और बाकी कटहल के पीसेस को छोटे-छोटे पीसेस में काट लेना है, इसका यूज़ नहीं करना है। तो यहाँ पर मैंने लगभग दो बड़े साइज़ का प्याज काट लिया है और सारे कटहल को काट के तैयार कर लिया है। और ये आलू भी छील लिए हैं, इस आलू को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। कढ़ाई में लगभग तीन बड़े चम्मच ऑयल डाला है और ऑयल जब गर्म हो जाए तो इसमें फिर हमने जो प्याज काटा था वो प्याज को डाल देना है। पहले थोड़ा सा डाल के चेक करना है कि ऑयल गर्म है कि नहीं है। जब देखा आपने कि यहाँ पे ये ऑयल गर्म हो चुका है तो अब हम इसमें प्याज डालेंगे।
अब प्याज को पूरा ब्राउन होने तक हमको भूनना है। तो देखिए ये हमारा प्याज है, बिल्कुल ब्राउन हो होकर के भुन गया है। और जो मसाले मैंने आपको दिखाए थे ना, आप उस सब मसालों को अब जो आपने पीस करके तैयार कर लेना है और उसे डालना है। तो मैंने उस मसालों को सिलबट्टे पे पीसा था, आप मिक्सर में भी पीस सकते हैं। तो ये सारे मसाले मैं यहाँ डाल दे रही हूँ और फिर इसमें डालना है हल्दी। नमक हमने क्योंकि पहले डाला हुआ है इसलिए थोड़ा नमक कम लेंगे। वैसे तो वो नमक पानी के साथ निकल जाता है। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी चम्मच हल्दी लिया है और इनको सबको अच्छे से भून लेना है। ये सब आपको मीडियम गैस पे करना है क्योंकि बहुत हाई फ्लेम पे मसाले जलने लगेंगे। ये देखिए हमारा मसाला भून के तैयार हो गया है। तो जब ये मसाला भून जाए तो अब हम इसमें तीन मीडियम साइज़ के टमाटर मैंने काट के रखे थे, वो डाल रही हूँ मैं इसमें। और इन टमाटर को अब भूनना है और इसके साथ इसमें हम पहले नमक डाल देंगे दो चम्मच, ताकि इससे टमाटर गल भी जाएंगे अच्छे से। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और लगभग एक से दो मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे हम ढक करके रख देंगे। इससे ये टमाटर क्या होगा, पूरा अच्छे से गल जाएगा। जब टमाटर पूरा गल जाएगा तो उसके बाद दोबारा हम इसको अच्छे से भूनेंगे। तो यहाँ पे देखिए अब मैं इसे ढक देती हूँ बिल्कुल फ्लेम को लो करके, और एक से दो मिनट के बाद फिर हम इसको हटाएंगे। और देखिए अब हमारा टमाटर जो है ये पूरा अच्छे से गल गया है। अब इसको कलछी की मदद से हम इसको अच्छे से मैश कर देंगे दबा दबा करके, बिल्कुल मसाले सब पेस्ट बन जाएगा इसका। और अच्छे से इसको भून लेना है। जब मसाले पूरे अच्छी तरह से भून जाएं तो अब हम इसमें ये जो कटहल काट के रखा था उसको डालेंगे। तो अभी इसको थोड़ा सा और अच्छे से भूनना है। देखिए हमारा मसाला पूरा टमाटर गल चुका है, कहीं दिख भी नहीं रहा है और भुन भी गया है। अब हम इसमें कटहल डालेंगे। अगर आप कटहल की सूखी सब्जी बनाना चाहते हैं तो इसे मसालों में मिक्स करने के बाद लगभग एक छोटी कटोरी पानी डाल करके इसको पाँच मिनट तक ढक करके पका दें मीडियम फ्लेम पे, ताकि जो मसाले हैं वो सब्जियों में अच्छे से एब्जॉर्ब हो सकें। इसलिए उसके बाद इसको भून दें तो ये आपका कटहल तैयार हो जाएगा सूखा। लेकिन यहाँ मैं ग्रेवी वाली बनाने वाली हूँ, इसलिए अभी मैं इसको सूखा ही पहले थोड़ा देर भून रही हूँ। अभी देखिए हमारा सूखा भून चुका है। थोड़ा सा इसको मैं ढक देती हूँ लो फ्लेम करके, ताकि इसमें मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब हो सकें। और एक मिनट के बाद ये देखिए मेरा सारा पानी इसका सूख गया है। बिल्कुल अच्छे से इसको ऐसे फ्राई कर लेना है। और उसके बाद आपको जितनी ग्रेवी रखनी है उसके अकॉर्डिंग इसमें पानी डालना है।
तो ये मैंने इसमें पानी डाल दिया है, ज़्यादा ग्रेवी मुझे नहीं रखना है। तो पानी डालने के बाद लगभग इसे पाँच मिनट और पकाना होगा ढक करके मीडियम फ्लेम पे, ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से और नमक वगैरह अच्छे से कटहल में एब्जॉर्ब हो सके। तो चलिए इसको मैं ढक देती हूँ। अब देखिए ढकने के बाद जब मैंने दोबारा ढक्कन इसका हटाया तो उसके बाद हमारा कटहल इस तरह से ये पूरा अब इसमें सारी बॉयल हो चुका है और इसमें सारे जो मसाले हैं वो कटहल में एब्जॉर्ब हो चुके हैं। अब इसमें हरा धनिया डाल करके और आप चाहें तो थोड़ा गर्म मसाला डाल करके इसको सर्व कर सकते हैं। ये हमारा कटहल का सब्जी बिल्कुल रेडी है। तो आप भी इस तरह बनाइए, बना के देखिए और बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। कमेंट करके बताइएगा कि मेरी जो ये कटहल की रेसिपी है ये कैसी बनी है। Thank you for watching.